thumbnail देख के तो पता चल ही गया होगा कि आज हम लोग फिर से एक फ़िश करी बनाने वाले हैं, वो भी पटल और आलू से। वो भी बहुत जल्दी से, जहाँ पर हम लोग को ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, ये एकदम पतला वाला झोल बनेगा। मतलब ग्रेवी पतला सा ग्रेवी होगा और ये गर्मियों के मौसम में ऐसा वाला ग्रेवी काफ़ी अच्छा लगता है। ज़्यादा गाढ़ी वाला ग्रेवी एकदम अच्छा नहीं लगता है तो इसकी वजह से आज बनाते हैं फ़िश से और पटल और आलू से एक पतला सा झोल। तो चलिए इसके लिए कुछ तैयारियाँ कर लेते हैं हम लोग। तो मैंने यहाँ पर रोहू फ़िश लिया है, आप चाहें तो कोई दूसरा फ़िश मतलब कातला या तो बड़ी वाला मच्छी, छोटी वाला मच्छी, जैसा आपको मन चाहे वैसा फ़िश आप ले सकते हैं। फ़िश को अभी नमक और हल्दी लगा के कुछ देर के लिए छोड़ देंगे और यहाँ पर ले लेते हैं कढ़ाई। कढ़ाई पे डाला मैंने सरसों का तेल, आप चाहे तो वाइट ऑयल भी डाल सकते हैं। अभी तेल को होने देते हैं गर्म। जैसे तेल गर्म हो जाता है उसमें एक एक करके सारे फ़िश को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ़िश को एकदम अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन करके ही फ्राई करना है और डालने के बाद तुरंत फ़िश को मत पलटिएगा, वो सॉफ्ट रहता है, टूट जाएगा। कुछ देर बाद इसको पलट दीजिएगा और दोनों साइड से अच्छी तरह से ब्राउन करके फ्राई कर लीजिएगा। तो जैसे कि देख पा रहे हैं हम लोग का फ़िश फ्राई हो चुका है। चलिए इस फ़िश को अभी निकाल लेते हैं। अभी बचे हुए तेल में अगर कम होता है तो थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तेल जैसे गर्म हो जाए डाल देंगे सादा ज़ीरा और साथ ही में डालेंगे दो तेज़पत्ता। अभी सादा ज़ीरा और तेज़पत्ते को अच्छी तरह से भून लेना है, मतलब जब तक कि ना हम लोग का सादा ज़ीरा हो वो जब चटकने लगे तो यहाँ पर डाल देंगे हम आलू। तो आलू और पटल, ये आलू और पटल को मैंने पहले से विसल मतलब प्रेशर कुक कर लिया है, एक विसल दे के छोड़ दिया, ठंडा होने के बाद निकाल लिया है। और वही बॉईल किया हुआ आलू और पटल को यहाँ पर थोड़ा सा फ्राई, हल्का सा फ्राई कर लेंगे। आलू और पटल को मैंने लंबा लंबा करके काट लिया है, आप अगर चाहे तो इसका अलग शेप में भी काट सकते हैं, जैसा आपको शेप पसंद है उसी शेप में आप काटिए। वैसे मैंने आलू और पटल को एकदम लंबा लंबा करके ही काट लिया है। और यहाँ पर अभी आलू और पटल को अच्छी तरह से चलाते हुए कर लेते हैं मिक्स और आलू पटल को कर लेंगे थोड़ा सा फ्राई, क्योंकि ये पहले से पहले से बॉयल्ड है तो इसलिए थोड़ा सा फ्राई करेंगे तो बॉयल वाला जो उबला हुआ जो फ्लेवर है वो निकल जाएगा, उसमें ज़ीरा का फ्लेवर आ जाएगा। तो यहाँ पर ज़्यादा देर नहीं, तीन से चार मिनट हम लोग का कुकिंग टाइम है, वही हम लोग थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं, लाल भी नहीं करना है। तो यहाँ पर डालते हैं थोड़े से सूखे मसाले, मैंने डाला यहाँ पर हल्दी पाउडर, साथ ही साथ डाला है भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, भुना हुआ धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। जितना तीखा खाना है उसके हिसाब से ही आप लोग डालिएगा। अभी सारे मसालों के साथ डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक और अभी सारी चीज़ों को अच्छी तरह से चलाते हुए कर लेते हैं मिक्स। देख लीजिएगा अगर यहाँ पर पानी बहुत कम होता है, मतलब सूखे मसाले हैं, अगर कम होता है तो थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा। डालने के बाद ही इसको फ्राई कीजिएगा, नहीं तो ये सूखे मसाले हैं सारे जल जाएंगे।
तो यहाँ पर मुझे हल्दी थोड़ा सा कम लगा था, मैंने थोड़ा सा और भी हल्दी यहाँ पर डाल दिए और फिर से यहाँ पर थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। तो जैसे जैसे हम इसको फ्राई करते जा रहे हैं, इसका जो पानी है, आलू और पटल का बॉईल किया हुआ जो पानी है, वो धीरे धीरे सूख मतलब सूख रहा है। और जैसे जैसे ये पूरी तरह से सूख जाएगा, तब हम इसमें इसका कुकिंग हो जाएगा तो तभी इसमें डालेंगे पानी। ये वाला पानी जो डालेंगे, यहाँ पर ये है इस ग्रेवी के पानी मतलब जितना ग्रेवी आपको खाना है उसके हिसाब से आप पानी डालिएगा। और ये ना पतला सा ग्रेवी बनेगा, बहुत गाढ़ी वाला ग्रेवी नहीं बनने वाला है, एकदम पतला सा ग्रेवी है। और अगर आपको टमाटर डालना तो यहाँ पर थोड़ा सा काट के टमाटर डाल सकते हैं, फ़िलहाल मैं नहीं दे रही हूँ। और अभी इसको कर लेंगे बॉईल। तो देख पा रहे बॉईल बहुत अच्छी तरह से आ चुका है। तो इसको अभी और ज़्यादा नहीं, इसमें डाल देते हैं फ़िश। जो फ़िश हमने पहले से फ्राई करके रखे थे वो फ़िश यहीं पर डाल देंगे और फ़िश को ना इस ग्रेवी में डुबो देंगे ताकि फ़िश का जो फ्लेवर है वो अच्छी तरह से इस ग्रेवी में आ जाए। और अभी इस देख पा रहे हैं मैंने फ़िश सारे सारे यहाँ पर डाल दिए। अभी इसको डुबो देते हैं सारे फ़िश को और इस ग्रेवी के साथ इसको थोड़ा सा कर लेंगे बॉईल। अंत में अगर आप चाहें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर दे सकते हैं, अगर नहीं भी देते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि ये वाला एकदम पतला वाला गर्मियों के मौसम में पतला वाला ग्रेवी वाला सब्ज़ी है तो ज़्यादा रिच बनाने का ज़रूरत नहीं, तो ये ऐसे ही अच्छा लगता है। नमक को थोड़ा चेक कर लीजिएगा, अगर कम होता है तो डाल दीजिएगा स्वाद अनुसार नमक। तो आज का ग्रेवी एकदम तैयार है, अभी इसको सिर्फ बॉयल होना है दो तीन मिनट के लिए, उसके बाद ये एकदम रेडी टू सर्व है। इसको आप गर्मा गर्म राइस से खा सकते हो, वो काफ़ी अच्छा लगता है। सुबह टिफ़िन में ये वाला ग्रेवी बनाने में बहुत झटपट होता है, बहुत जल्दी होता है, ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, क्योंकि यहाँ पर आलू और पटल को हमने तो पहले से विसल मतलब प्रेशर कुक कर लिया है ना, इसकी वजह से ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। मतलब बहुत ही शॉर्ट टाइम है अगर कोई ग्रेवी बनाना हो, वो भी फ़िश वाला, इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो बहुत जल्दी वो बन भी जाता है और इसका टेस्ट काफ़ी हद तक अच्छा होता है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए बोलते बोलते मेरा फ़िश का जो ग्रेवी वो अच्छी तरह से बॉयल आ चुका है, तो आज का ग्रेवी एकदम तैयार है। तो आज का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। नए फ्रेंड्स जो मेरे चैनल में पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब, ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं नया और सिंपल सा रेसिपी लेके, ताकि आप भी अपने घर में इसी तरह से बना के इसे एंजॉय कर सकें। फिर मिलते हैं नया रेसिपी लेके। Till then bye bye and take care.